नमस्कार, मैं रुचि पांडे आपका स्वागत करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम दुनिया दरबार में। इज़राइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू को अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन से डर लगने लगा है। अब इस डर के पीछे क्या है कारण, इस डर की वजह क्या है, बताएंगे हम, लेकिन उससे पहले आइए एक नजर डालते हैं कुछ अन्य सुर्खियों पर। पहला, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन ने भारतीय मूल की माला अडिगा को अमेरिका में पहली महिला जिल बिडेन नीति निर्देशक का पद दिया है। बता दें कि इससे पहले माला अडिगा को अमेरिका में शिक्षा और कम्युनिटी टीचिंग पर ध्यान देने की जिम्मेदारी दी गई थी, इसलिए अमेरिका में माला अडिगा को यह जिम्मेदारी सौंपी गई है। इससे पहले माला अडिगा ने चुनाव प्रचार अभियान में सीनियर पॉलिसी एडवाइजर का पद भी संभाला है। दूसरा, जम्मू संभांगा के सांबा जिले में सीमा से जुड़े रिगाल नामक गांव में पाकिस्तान की एक गहरी साजिश का पर्दाफाश हो गया है। इस सुरंग को लेकर तीन दिन पहले नगरोटा के बने टोल प्लाजा में मारे गए जैश ए मोहम्मद के चार आतंकी घुसकर आए थे। सुरंग को बी एस एफ और जम्मू कश्मीर पुलिस के गश्ती दल ने खोजा है। जम्मू कश्मीर पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह ने सुरंग के जरिए और आतंकियों के भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ से इनकार भी नहीं किया है। तीसरा, दो हज़ार सत्रह में भारतीय सेना के हाथों मुंह की खाने के बाद चीन ने डोकलाम इलाके के अंदर बड़े पैमाने पर किलेबंदी कर ली है। सैटेलाइट की तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि चीन ने डोकलाम पठार के पूर्वी इलाकों में भूटान की सीमा के दो किलोमीटर अंदर एक चीनी गांव बसाने के अलावा चीन ने इसी इलाके में नौ किलोमीटर तक फैली सड़क भी बना ली है। माना जाता है कि इस सड़क से चीन सेना को जोम्पलरी पहाड़ी तक एक वैकल्पिक रास्ता मुहैया करा दिया गया है। इससे पहले भारतीय सेना ने वर्ष दो हज़ार सत्रह तक चीन को इसी पहाड़ी तक जाने से रोक दिया था। चलिए अब बढ़ते हैं आज की मुख्य खबर की ओर। इज़राइल के प्रधानमंत्री बिन्यामिन नेतन्याहू को अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति से डर लगने लगा है। दरअसल रविवार को हुई एक बैठक में इज़राइल के पी एम ने कहा कि दो हज़ार पंद्रह में हुए ईरान के साथ परमाणु समझौते को बिडेन को दोबारा बहाल नहीं करना चाहिए। बता दें कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस परमाणु समझौते पर प्रतिबंध लगा दिया था। इज़राइल के राष्ट्रपति को ये डर इसलिए भी लग रहा है क्योंकि जो बिडेन ने जीत के बाद ये घोषणा की थी कि वह ईरान के साथ हुए परमाणु समझौते को एक बार फिर से बहाल कर देंगे। बिडेन अमेरिका में बीस जनवरी से अपनी सत्ता की कमान संभालेंगे। बिडेन ने अपनी घोषणा में ये भी कहा था कि अगर ईरान यूरेनियम संवर्धन की पाबंदियों को सख्ती से पालन करता है या फिर इस समझौते के तहत अन्य सहयोगियों के साथ काम करने को तैयार होता है तो परमाणु करार को एक बार दोबारा से बहाल करने पर विचार किया जा सकता है।
जाहिर सी बात है कि बिडेन दो हज़ार पंद्रह में बराक ओबामा के कार्यकाल में उपराष्ट्रपति पद पर आसीन थे, इसलिए उनका इस समझौते से सहमत होना लाजमी है। चलिए अब विस्तार से जान लेते हैं कि दो हज़ार पंद्रह में हुआ परमाणु समझौता क्या था जिसके दोबारा बहाल होने से इज़राइल को इतना डर लग रहा है। तो बता दें कि चौदह जुलाई दो हज़ार पंद्रह में अमेरिका ने पांच अन्य महाशक्तियों जिसमें रूस, चीन, फ्रांस, ब्रिटेन, जर्मनी शामिल हैं, ये समझौता करीब तेरह साल के कूटनीतिक प्रयासों के बाद अठारह दिनों की वार्ता के बाद इस समझौते को अंतिम रूप दे दिया गया था। Joint comprehensive plan of action यानी संयुक्त व्यापक कार्यवाही को ही परमाणु डील के नाम से जाना जाता है। आइए समझते हैं कि इस समझौते की खासियत क्या है। तो बता दें, इस समझौते के अनुसार पाँच साल तक ईरान परमाणु हथियार नहीं बना सकता। ईरान को परमाणु कार्यक्रम छोड़ने के बदले अमेरिका, यूरोपीय देशों और संयुक्त राष्ट्र द्वारा लगाए गए आर्थिक प्रतिबंधों से मुक्ति मिली थी। ईरान को तेल और गैस के कारोबार, वित्तीय लेन देन, उड्डयन और जहाजरानी के क्षेत्रों में लागू प्रतिबंधों में ढील भी दी गई थी। इसके साथ सौ अरब डॉलर की जब्त संपत्ति का इस्तेमाल करने की छूट भी ईरान को इस समझौते में दे दी गई थी। ईरान पर हथियार खरीदने के लिए लगाया गया प्रतिबंध पाँच वर्षों तक जारी रहना था। ईरान आठ साल तक किसी भी तरह की मिसाइल तकनीक नहीं खरीद सकता था, जिसे बाद में ट्रंप ने अपने कार्यकाल के दौरान इस समझौते पर प्रतिबंध लगा दिया था। ट्रंप ने तब प्रतिबंध लगाते हुए ये भी कहा था कि वे बाद में दूसरे बेहतर करार को अपनाएंगे जिससे ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों पर प्रतिबंध लगाया जा सके। इस वक्त इज़राइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने ट्रंप के फैसले का स्वागत करते हुए इसे ऐतिहासिक बताया था। इज़राइल ने कहा था कि ईरान केवल डील की आड़ में अपने परमाणु कार्यक्रम को जारी रखते हुए सीरिया को भी हथियार सप्लाई करता रहा है। वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में ईरान में क्रांति के दौरान कट्टरपंथियों को सत्ता में आने का मौका दिया और तभी से ईरानी नेता इज़राइल को मिटाने की बात करते रहे हैं। ईरान इज़राइल के अस्तित्व को कभी भी स्वीकार नहीं करता है और उसका कहना है कि इज़राइल ने मुसलमानों की जमीन पर अवैध कब्जा कर रखा है। दूसरी तरफ इज़राइल भी ईरान को एक खतरे के तौर पर देखता है। उसने हमेशा से ही ये कहा है कि ईरान के पास परमाणु हथियार नहीं होने चाहिए। ईरान के बढ़ते प्रभाव ने भी इज़राइल की चिंता बढ़ाई है। यही कारण है कि इज़राइल को डर है अगर जो बिडेन ने परमाणु समझौते को एक बार फिर बहाल किया तो इज़राइल के लिए बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है। अब ये देखना होगा कि क्या बिडेन अपने सैन्य हथियार व्यापार को बढ़ावा देने के लिए इस समझौते को एक बार फिर बहाल करते हैं या नहीं, और अगर करते हैं तो इस पर इज़राइल अपनी क्या प्रतिक्रिया देता है। हम दुनिया की सभी खबरों पर नजर बनाए हैं, बस आप देखते रहिए दुनिया दरबार और अन्य खबरों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल Media Darbar के साथ। धन्यवाद।